मैं हैं इस्लामदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाटेंग्स रात को सोते वक्त बीवी पर पती ने जानलेवा हमला कर दिया जिसमें महिला गंभी डूप से घायल हो गई है उसे इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराए गया महिला का नाम सपना 49 वर्सिये बताय जा रहा है जबकि उसके पती का नाम प्रकास शंकर पाटिल 43 साल बताय जा रहा है इस पूरे घटना के बारे में सपना के भाई गनेश चोहान ने पुलिस में शिकायत भी दच कराई है पूरा मामला भिमंडी तालूका के कल्यान पढगा रोट इस्थित बाप गाउं की है जानकारी के मताबिक सपना और प्रकास की साधी 2007 में हुई थी और उनका एक चार साल का बेटा भी है सपना अपने घर में सो रही थी तभी प्रकास अचानक अपनी पत्नी सपना पर हमला कर दिया डंडे से उसे बड़ी बेरहमी से पिटाई की और पिटाई तब तक की जब तक वो लहुलूहान नहोगी शोर शराबा सुनकर परिवार और आसपडोस के लोग भी कठा हो गए और ततकाल सपना को इलाज के लिए अस्पताल भेजा गया सपना के भाई गनेश सुरेश चोहान ने पुलिस में शिकायत की और शिकायत पर पुलिस ने 307, 326, 324 के तहट मामला दर्च कर लिया है इस पूरे घटना को लेकर जो है सपना के भाई गनेश सुरेश चोहान ने क्या जानकारी दी है आपको सुनाते है आनि तीला माला वटत बांधुन मंझे सासू आनि तीजा नंदा घंचा वरती पन माला संच है करन त्या लोकन निनात माजा भाई नीला आयू शोच्टर प्रेश चोड़ून गेले लेथ मैं आलो नलगेस तेलोको निगुन गेले आशे त माज वरती प्राकून माला वंडले कि काही काल जी नोको करू बिल ची आमी सर्वगाय करू पन नंतर मी शकाली आलो तो माझा करन डॉक्टर अन्नी बिल ची फीज साथ हजा रुपे गेतली आये अग्चुली हा दबाव 307 वायला पाईजे आनि माजा भहीनी वरती आत्याचर जाले तन्ना मोटेत मोटी सजा जाली पाईजे यहोड़त माची विननती है